गुट मॉर्निंग एवरिवन कैसे हैं आप लोग आई होब कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने घरों में स्वस्त होंगे तो जो लोग भी ना मेरा वीडियो फॉर्स टाइम देख रहे हो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे लाइक कर दे और सेर कर दे त तो मुझे बार बार गरम पानी करना पड़ रहा था तो मैं बूली चलो क्यों आज मैं इस बोटल में गरम पानी करकर देती हूं क्योंकि मेरा भी मन नहीं होता है अभी तो मैं बहुत दिनों से ना नॉर्मल भी पानी नहीं पी रही हूं क्योंकि मन नहीं करता है लगता है पानी होता तो वही अच्छा था साथी यहां पर हम बनाए हैं आज सुभा के नास्ते में चने की घुगनी और पराठे तो इसी को बच्चे भी लेकर जाएंगे और हजबन के लिए तो मैं नास्ता बना दी थी लेकिन वो किये नहीं मुझे लगता है ना सुभा सुभा रोज तो नहां कर जाते हैं और हवा में ही जाते हैं बाइक चला के तो हो सकता है इसी के वज़े से ठंड लग गई हो उनका तब्या ठीक नहीं था तो फ्रेंड यहां पर ना थोड़ा सा ना पिक्चर कॉलिटी ठीक नहीं आता है मैं चाहती हूं बहुत बार ना कि अच्छे से कर लेकिन थोड़ा बहुत जैसे मिश्टी का चोटी बनाना थोड़ा बैग देख लेना यह सब काम हो जाता है तो इसलिए ना मैं ट्राइपोट में लगा कर बनाती हूं और बस ऐसा आता है दूसरे साइड में यहां पर देखिए आज मेरी बेटी का था प्रोजेक्ट जिसमे उनको कुछ भी बना कर लाना था तो यहां पर बना कर वो ले गई थी फोटो फ्रेम तो बच्चे चले गए हस्बेंड अभी लेटे हुए हैं तो मैं यहां पर ना कूद लफंदोरी से कूद रहे थी एक्चिली मैं ना स्कॉर्ट गाइड की ट्रेनिंग ले चुकी ना तो यह सब मुझे करना बहुत अच्छा लगता था बहुत मैंने पीटी वगारा किया है और आज सरीर ऐसा कर ली थी ना मैं कि क्या बोलू कभी-कभी मैं सोचती हूं कि मैं इतना स्कॉर्ट गाइड की हूं और मेरा सरीर क्या से क्या हो गया फिर अब तो चलिए बहुत अच्छ हो जाता है करते करते अरह आप करते रहीएगा कंटिलोस ली तो यह जो इसे सब कम हो जाएगा तो एकसरसाइज करने के बाद ना ला मती एक अच्छे से फोश ले ती हूं उसके बाद फुर को की इसके बूंचने लेना रहता थोड़ी सी मस्ती मजाग चल रही थी तो देख सकते हैं इसमें भी पानी देने के बाद अच्छे से जान आ गई तो इसके बाद आज आज ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि पहले की तरह एकडम ठूट पड़ों खाने पर ऐसा विल्कुल भी नहीं करना है कि देखिए सिंपल मैं लिए हूं आज में नास्तिए में बनाई थी चने के सबी तो इसमें कच्चा चना है जड़ और पीयाज है टमाटर है यहीं सब थोड़ कि नमक है रहा कप पर 5000 नियम्डa नहीं है किस्ट दश्राइब करते हैं इसे खाने के लिए और मिन्युस्टार का प्लीस आप लोग डी मोटिवेट ना हो एक फ्रैंड का मुझे मैसेज आया कि मैं डी मोटिवेट हो रही हूं तो बिलकुल नहीं होना है डीयर किस वज़े से आप डी मोटिवेट हो रही हैं सिर्फ इस वज़े से हम लोग ना जो हाउस वाइप लोग है हम लोग ना सबसे बड़ा हम लोग काम करते हैं बीना किसी एप्रिशेट के तो क्या हम 32 बार में कैसे बिफाल हो सकते हैं बिल्कुल नहीं हम 32 बार के साथ आगे बढ़ सकते हैं अपने सरीर को भी तंदुरुष्ट कर सकते हैं मोटिवेट हम मैं तु हूँ ही लेकिन आपको खुछ से होना होगा क्योंकि जब तक आप नहीं हो गया तो कैसे होगा अपने काम को करते हैं उस काम को करते हैं साथ के साथ आप 32 बार भी एकदम इमानदारी के साथ करिए मैं एकदम guarantee के साथ बोलती हूँ सच में सभी का हुआ है आपका भी होगा आप लगे रहे बीना कुछ सोचे हुए आप लगे रहे आपका जरूर होगा देखिए friend बहुतों का क्या होता है कि सबका सरीर तो अलग-अलग होता है सबके सरीर में जब कुछ भी हम लोग नया कुछ करते हैं तो हमारा हार्मोन से थोड़ा सा इधर उधर होता है तो किसी का जल्दी हो जाता है किसी का देर होता है हो सकता है आपको आप नहीं कर पा रही हो कहीं तो गलती कर रही हो जिसके वज़े से आपका नहीं हो रहा हो क्यूंकि मैं जब की थी ना तो मुझे बहुत ही जल्दी रिजल्ट मिला था और मैं तो कुछ डाइट भी नहीं की थी उस वक्त क्यूंकि हमारा सरीर उस वक्त तयार नहीं होता है किसी भी डाइट के लिए अब हमारे सरीर में 4-5 रोटी जा रही है रात में नास्ते में 4 रोटी जा रही है एक थाली चावल जा रहा है और 32 बार के साथ तो automatic है कि हमारा खाना कम हो जाता है, क्यूंकि हमारा सरीर उतना ही खाना लेता है, जितना का हमें जरूत होता है, वो extra लेता ही नहीं है, तो जिसके वज़े से हम लोगो थोड़ा सा तो problem होगा ही, कुछ दिनों के लिए थोड़ा सा कम जोड़ी लगता है, ले तो 32 बार का आदत लगा, यह सबसे पहले यही करना है, आप लोगों को जो नए लोग कर रहा है, मैं उनको बोल रही हूं कि सबसे पहले आपको 32 बार की आदत लगानी होगी, नॉर्मल रहना होगा, यहीं नहीं कि जिसे बहुत कोई है, कि हर सुबा में भी अपना वेट कर अपना पर हैं, वेट ना पर हैं, मॉर्निंग में भी उस तरीके से किजिए गाना तो उस तरीके से तो अच्छा नहीं है, क्यूंकि थोड़ा सा होता है, आज से हम लोग खाना खाली है, तो थोड़ा सा बढ़ेगा, हम लोग बातरूम चले गाए, तो घटे गा, इस पर चेक कर लाने गई थी ना, तो उस वक्त वहाँ पर डॉक्टर लोग तो करते ही हैं, तो मेरा वेट था 72 केजी था, तो बातर केजी था, तो कुछ दिनों में मुझे मुझे मालूम चला तो उसी से मैं अनुमाल लगाई की सकता है, और फिर आये थे, जब उस वक्त मैं कर तो उस वक्त मेरा वेट हो गया था 55 केजी, उसके बाद मैं फिर कंटिन्यू और की तो मैं थोड़ा सा ज्यादा पती लगने लगी थी, तो हजबन लग फिर बोनने लगे, कि नहीं, ठीक हो, अब मत करो, अब भी रिजन था, और बहुत सारा रिजन था, जिसके वज़े से म मेरे से गलती हो गई, मैं छोड़ दी, जो कि मुझे नहीं छोड़ना चाहिए था, आज मैं पस्ता आती हूँ, तो खेर कोई नहीं, तो बस मैं, यह नहीं कि हर वीक मैं जा रही हूँ, या फिर मसीन मंगाली हूँ, अपने घर में बार बार नाप रही हूँ, ऐसा करने से ही हम लोग डीमोटिवेट加 होते हैं, कि नहीं घटा अगर सो गराम भी आपका घट गया, सो गराम का मैं बात कर रही हूँ, अगर सो गराम भी घट गया ना, तो आप लोगों को लगे गा लिए यार कितना घट गया, कितना बढ़े घटना बढ़ना होताई है, हाँ फरक का मैं सabhi के बारे में नहीं बोल सकती हूँ क्यूंको सबका अपना सोच है अपना अपना थाड है सबका सोच अलग-अलग होता है लेकिन मैं अपना सोच बता लियू मैंने ऐसे ही किया था मैं इसी तरीके से कर रही थी तो मैं अपना daily life आपप लोग का साथ सेर करती हूं तो जो मैं की हूँ मैं आप लोग के साथ वही सेर करती हूं तो खेर चलिए इसे जल्दी से खत्म कर लेते हैं फिनिस अभी सब्जी बनानी बाकी है और हाँ मुझे कमेंट आता है कि दीदी मेरे सा चावल नहीं छोटता है तो डियर मैं खुद सब्ते में छे दिन चावल खाती हूं मेरे से खुद चावल नहीं छोटता है तो आज मैं आप लोग को ना थोड़ा सा और वीडियो को लंबा करूंगी और मैं आपना दो पहर कभी रूटिंग आप लोग के साथ सेर करूंगी तो उसके लिए अभी कम बोलना होगा मुझे बादने बोलने के लिए रखना होगा तो चलिए इसे खाल लेते हैं वक 30 बार उसके बाद पर आप लोगों से मुझते हैं अब आप second नास्ता करने के बाद ना आगई थी मैं केचन में खाना बनने के लिए और अगल पता नहीं क्या हो रहा हमें कितना भी जल्दी करना चाहती हूना काम लेकिन कैसे दीन बीच जाता है न पता ही नहीं चलता है सुबह से दो पहर– दो पहर से साम कैसे हो जाता है न Chi कि रात बड़ा लगता है लेकिन दीन बिल्कुल छोटा कर रहा है तो चलिए कोई बात नहीं बना लेते हैं सब्जी तो यहां पर मैं बना रही थी गोबी आलू सिमला मिर्च और मटर की सब्जी सूखी सब्जी तो जिसके लिए ना मैं अभी तो अधरा कल लसन कना पेश्ट नहीं मैं बना पाई तो इसी तरीके से बना रही हूं और इस तरीके से ना काफी टेश्टी बनती है तो गरम मसाला और जीरा और तेजपत्ता डाल कर मैं सारे सब्जीयों को डाल दी हूं यहां तक कि प्याज को भी मैं अभी ही डाल दी हूं असात्मी नमक और हल्दी देख करना धीमी आज पर इसे मैं भून लूँगी क्योंकि यह जब सी जाएगा ना उसके बाद फिर गैस का फ्लेम बढ़ा कर आफिर इसमें फिर जो और सुखे मसाले हैं जैसे कि धन्या मेथी पत्ता मिर्ची इसे डाल कर फिर मैं इसे थोड़ा सा भून लूगी यानि कि लाल कर इसके बाद ना इसका टेश्ट ना काफी अच्छा आता है तो देखी बातों बातों में ना हमारी सब्जी बनकर हो गई है तैयार पस स्रिप खाना लगाना है तो जाकर मैं मुझे हज्बंड से कूछना हो और हमारा खाना बनकर हो गया तैयार कि तो सकते हैं यहां पर अब देखती हूं अगर ये अब भी तो फोन चला रहे हैं अगर बोलेंगे खाने को खाना निकालूंगे और फिर हम भी खाएंगे उससे पहले अभी हम लेकर आते हैं थोड़ा सा कपड़ा पसारा हुआ है जो फ्रेंड ये रहा मेरा खाना चावल गोबी आलू की सब्जी सु नहीं है श्रिप में खीरा प्याज टमाटर जो है वह है बस अब इसे तो भाई हमारी थाली लग गई है आज ये आप लोग भी और खाने के लिए तो आप लोग बोलते हैं ना कि चावल नहीं छुटता है तो डियर मेरे से भी चावल नहीं छुटता है मैं भी परते एक दि करते है और जो प्रापर खाना होता है मैं अभी अच्छे से अपने पहर कर खाते हूं पहंडा का समय है तो काफी लेट भी हो जाता और काफी देर तक की प्हुल भी रहता है तो जिसके वज़े से जो भी मुझे le About Egg रात में उतना भूक नहीं रहता हुआ इसलिए मैंने खाती हूं तो चलिए इसे अच्छे सेखा लेते हैं और में खाकर कर दिखाऊँ गया कीस तरीके से काती हमारे Phase ही यहां एवाध चाहिए तो अगर आप लोगों बूरा लगे तो सोरी और मैं दोनों मिलकर ही इतना चावल में हम लोग दोनों खाली है तो जैसा कि अब देख सकते हैं थोड़ी सी है चावल इसमें है गोभी वाली सब्जी और एक सलाथ साथ में लेकर ही मैं इसे खाऊंगी और 32 बार चिवा कर खाऊंगी तो फ्रेंड यहां परना मेरे बच्चे स्कूल से आ गये थे और वो लोग ना आते के साथ हल्ला मचा देते हैं तो जिसके वज़े से मुझे बॉइस ओबर करना पड़ा और मैं यहां परना आराम से चिव करकर के 32 बार के साथ खा रही है इसके बाद फिर मैं घर का जो काम होत करें योकल करते हैं कल फिर मुलिंगी नए ब्लोक नए बातों के साथ आज के लिए इतना ही भाबाइ खाक्यू